नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस चैनल पर। दोस्तों, बिहार में जो शिक्षक बहाली चल रही है उससे उसको लेकर एक खबर अखबार में छपी है और अखबार के हवाले से खबर आ रही है कि जनवरी तक मिलेगा नियुक्ति पत्र। इस खबर को हम पूरा इस वीडियो में जानेंगे आगे। वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। चलिए हम इस खबर को डिटेल में पढ़ते हैं। ये जो खबर है ये दैनिक भास्कर ने लिखी है, जिसमें इसने ये कहा है कि इकहत्तर हजार विद्यालयों में नियुक्ति के लिए आवेदन की तिथि बढ़ी है। पहले 9 नवंबर थी अंतिम तिथि। प्रारंभिक स्कूल शिक्षक के अभ्यर्थियों को जनवरी तक मिल जाएगा नियोजन पत्र। अखबार ये बड़े बड़े अक्षरों में लिखता है मुख्य हेडिंग के रूप में कि प्रारंभिक स्कूल के शिक्षक के अभ्यर्थियों को जनवरी तक मिल जाएगा नियोजन पत्र। राज्य के इकहत्तर हजार प्रारंभिक स्कूलों में लगभग एक लाख शिक्षकों के नियोजन के आवेदन की अंतिम तिथि 9 नवंबर से बढ़ाकर 23 नवंबर कर दी गई है। आवेदन के लिए टीईटी 2017 और सीटीईटी में सामान्य वर्ग के पुरुष को 60% अंक चाहिए। पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के पुरुष अभ्यर्थियों के साथ ही सभी कोटि की महिला अभ्यर्थी, एस सी, एस टी और जो दिव्यांग अभ्यर्थी हैं उनके लिए 55% अंक अनिवार्य है। एस सी, एस टी और निःशक्त उम्मीदवारों के लिए न्यूनतम 50% अंक होना चाहिए। तारीख बढ़ाने संबंधी सूचना शुक्रवार को प्रारंभिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने जारी की। सभी प्रक्रिया पूरी कर नियोजन इकाई द्वारा जनवरी 2020 तक चयनित अभ्यर्थियों को नियोजन पत्र देने का लक्ष्य रखा गया। देखिए, अखबार ऐसा कहता है कि जनवरी 2020 तक चयनित अभ्यर्थियों को नियोजन पत्र देने का लक्ष्य रखा गया है। इस अखबार को ये छापता है, खबर को इस अखबार ने छापा है। इंजीनियरिंग पास को भी मौका, ऐसा कहता है। 2012 में टीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को 2 साल की छूट मिली थी। तो मुख्य रूप से अखबार ये कहना चाहता है कि जनवरी 2020 तक नियोजन जो पत्र हैं वो आपको मिल जाएँगे। हालाँकि अगर हम वास्तविकता जानें तो ऐसा होना बहुत ही मुश्किल लगता है, लेकिन सरकार चाहे तो वो कर सकती है। अगर उसकी इच्छा शक्ति है तो वो जरूर ऐसा कर सकती है। सब कुछ सरकार की इच्छा शक्ति पर निर्भर करता है। देखते हैं आगे क्या होगा दोस्तों, जैसी भी खबर होगी आप तक पहुंच जाएगी। बस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की अपडेट आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करना चाहूँगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।